साथ स्रीकाल जी मेहा हर्जोत को आते तोड़ा सारंधा स्वागत है जी तोड़े अपने मन पे संदी मिग्रेशन शो उड़ारी विदेशा नूँ सो आज आपा कैनेडा दी भी गल करांगे ऐस्ट्रेलिया दी भी गल जरूर करनी है नाल दी नाल तो आड़ी फॉन कोल भी रसीव करांगे सो तो आड़े कोई भी सवाल ने अपनी प्रोफाइल नू लेके या तुसी एप्लाई करना चाहरे हो माइंड क्लीर नहीं हो पा रहा ह के कीवे केड़े प्रोसेस देना लगे वादी है ता तुसी बेची जाक आज जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है इस दो पर शोदे दुरान भी कॉल कर सकोगे शो तो बाद भी इना नंबरां ते कॉल करके अपनी हो जानकारी तुसी जरूर ले सकोगे ते आज तो आड़े ना जानना चाहूंगी किस तरह दे रिजल्ट्स हुन आ रहे ने नौन-SDS प्रोफाइल दो पर वी मैं जरूर रिजल्ट्स जानना चाहूंगी क्योंकि स्टूडेंट्स जिना ने अप्लाई किता हुए जिना रिजल्ट्स नहीं आया है फिकर तो हुंदी है उन्हानों पर अग आप पहन ला जानने तो बच्चे दी फाइल नौन-SDS केटेगरी दे विच ही अप्लाई हुन दी है यह अगर स्टूडेंट दे बैंड स्कोर काट है एक मोडियूल दे विच यह दो मोडियूल दे विच साधे पंच बैंड स्कोर है तामी थाड़ी फाइल नौन-SDS स्टूडेंट अपनी एक साल दी फीस पे करें जी आईसी पे करें स्टूडेंट दी प्रोफाइल तां कंसीडर किती जाएगी अगर ओवरॉल 6.5 नौट लेजन 6 minimum स्कोर दी रिक्वार्मेंट है चाहे तो उसी फ्लस चो किती है चाहे तो उसी ग्रैजुएशन किती है पोस् स्टूडेंट किनी आई जेड़े कोर्स देविच में अपनी अप्लिकेशन अप्लाय का रहे है उसी रिक्वार्मेंट किनी है हर एक चीज़ी प्रॉपर अगर स्टूडेंट असेस्मेंट करवाएगा तो प्रोफाइल देविच ये ओफ़र लेटर्स देविच कदे भी ऐसी आपक्षाव कुछ सवाल स्टूडेंट ये और फेक ऊफाइलेटर नों लेके वी लाये नी दू मैं थे जरूर तो एस सारी थी जरूर समझना चाहांगी कि कि ये मसला चाल रहे है ऐस्टूडेंट ये नष्टूडेंट ब्लेंटेंग लेज राए एफ़ इसे विच प मेरे साथे पांच बैंड है बट मेरे एजेंट ने वीजा लगवा के देता है बट एनी स्टुडेंट देख रहे हैं कि आज नो जदो बाहर चल जेगा तो उन्हों किन्हीं जाधा प्रॉब्लम आ रही है होँजे मैं अपन यूज देख रहे हैं विदिन दी कंट्री देख रहे हैं फेक ओफ लिटगर करके क्योंकि तुडेंट नो वर्क परमेट देख प्रॉब्लम आ रही है जदो अपनी अप्लिकेशन अप्लाए कर देख रहे हैं स्टूडेंट उस टाइम ते प्रॉपर प्रॉपर जानकारी रहो तड़ स्टूडेंट आइडी नंवर होना चाहिदा है तुसी डिल अप्रूव्ड कॉलेज दे बिच अप्लाए कर रहे हैं सिर्फ ए ना देखो कि अगर मेरा कोई फ्रेंड है या मेरा कोई रेलेटेव है ओ इस कॉलेज दे बिच गया ता मैं वी या जुद्ध है अपनी फाइल लगानी है एचीज नों भी देखो कि वह बच्चा दो या तेन साल पहला ऑग्या सीगा ओदो दी रिकॉर्मेंट है ओधो दी रूपरेंट सी ते आज यह बच्चे दी रिकॉर्मेंट डिक्फरेंट है है इसलिक ए हाज जंदे किसी भी कंट लेके जदो आंदे हो उना दी सैस्मेंट किती जान दी है एक एक पुएंट जो है देख के पर्क के तो आम दुस्ता जान दा तुसी किते लिए लिजिबल हो उस तो बाद ही तो अनुप पता लग पान दा किन्नी है सारी आप्शन्स ने थे जड़ी आप्शन था लाग दिया बेस्ट हुन दिया दी सुटेबल तो आडी प्रोफाइल दे कॉर्डिंग दी तुसी उजो पर चाल दे होए अपना स्टडी वीजा जरूर हासल कर साग दे हो पर नाल दी नाल असी अपने शोधे जरीए हमेशा एक कल जुरू स्टूनेंट्स नो कहनने है के जैन्यून करो अपनी प्रोफाइल विछ ना लगाया करो क्योंकि अमबैसी तो कोई भी चीज लुकी छिपी नहीं रह साकती जज़ पता लगेगा कि तुसी फेक डॉकमेंट्स लगाया नहीं तो आडी प्रोफाइल ते बैन भी लग साकता है तो तुसी इस करके सही टंग देनाल क्यो साथ तुसी नहीं तो कि अपनी प्रोफाइल सारी दास देती है की काऊगे तुसी यह हुँ ना जुलाइं टेक लिए फटावट अप्लाइग अज़िए बिल्कुल बच्चे दी प्रोफाइल देखो 89 परसेंट है 6 not less देन पतिन क्या बैंट स्कोर सी 5.5 है यह ओवराल 6 not less than 6 बैंट स्कोर है 2000 बाइपास आउट सुडेंट है कॉलेज युनिवर्स्टी दोनों जगत उसे अपनी अप्लिकेशन अप्लाइग कार सा दियो तो उसे अपना बोर दी अपने थी प्रोपर इन्फरमेशन नहीं मिले क कि बच्चे ने पंजाब स्कूल एडुकेशन बोर्ट सीब्स या इससी चो कंप्लीट किती है युनिवर्स्टी दे विच अप्लाए का रहे हो कॉलेज दे विच अप्लाए का रहे हो इस चीज दा फर्क नहीं पेंदा फाइल दी असेस्मेंट करवाना सब तो जादा जरू तो नवेंबर इंटेक दे विच काफी दिक्कदा सामना करना पैसाद है जिमियां कि अपा हूं देख रहे हैं कि जुलाइंटेक दे विच सिर्फ अले एक न्यूज ही आई है वर्किंग आवर्स नो लेके 24 आवर्स पर वीक लीगल कर देते गया है अग यान वाले टाइम द पस्तु तो बाद भी रहन दिया है कैसी डिप्लोमा जाहिए डिग्री चाहिए की देख दे हुए स्टूडन नों चूज करना चाहिए बिल्कुल देखो आज दे टाइम दे विच हर एक बच्चा यूनिवस्टीज अफोर्ड नहीं कर साथा दा डिग्रीज अफोर्ड नही स्टूडन नों फीज निकालन दे विच कोई भी प्रॉब्लम ना है क्योंकि होन तब वोकिंग आवर्स भी कट चुके है जाधा टाइम बच्चा नहीं काम कर रहा है तो स्टूडन ने अपनी फीज भी अरेंज करनी है अपना लिविंग स्टांडर्ड भी देखना है बाकी अगर तब तुस positivity धो अपनी अप्लाय करना जानने हो तो १ृधि धीज देखके ही अप्लाय कर रही अ व्यूंपना क्शी चरही कर और लिवर्स्टेश भी टीज ऐ नहीं कोई डिक्कत फेस कर नहीं पहंदी है तो तुम्ह पthe churches देखके से करेंगे की स्फेलेंगअ बिल न जो अपनी फाइल अप्लाए कार रहा है इस चीज ज़रूर थान रखे कि मैं पैकेज दिविच अगर अप्लिकेशन अप्लाए करेंगा तर जी टी में की में कॉलिफाइ करेंगा इंटर्विव की में क्लियर करेंगा जी सो अगले अगले सवाल है अगले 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 शुच अख्या अगले आप्लाइ करना चाले है ठीक है बिलकुल माम तुसे तो स्कॉलर्शिप ली अप्लाए कर साथ है बट दोहजार बाई पास आउट हो अले तक तुसे अपने अप्लीकेशन कियो नहीं अप्लाए किती है हलो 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 I think कुना तक सद्यवाज नहीं पहुंच पा रही गया वह लेर 25% scholarship प्रोवाइट किती जारी है जिरे students भी प्रोफाइट प्रोफाइट स्टुडेंट कंसीडर हो रहे है तो टाइम लिए अप्लिकेशन अप्लिकेशन अप्लाय करके तुसी जुलाइन टेक दे विच प्रोसीड कर साथे हो ठीक है जी अगले कॉलर साथ न जुड़ेने हालो अप्लों अजी साथिक आल जी की ना मैं केडी जगातो बोल रहे हो जी की सवाला जी जी अच्छी में एनल बीए किती हुए तो सर एक किदी अच्छी ने मिले तीक है टीक है अप्लिकेशन ने अप्लिकेशन ने अप्लाइ कार सादेने दो जार एक की दो बाद तो से की किता है माम अप्लिकेशन ने अप्लिकेशन अप्लिकेशन अप्लाइ कार सादे ताडे जेड़े भी डॉक्यमेंट से ओफ़ लेटर है जॉइनिग लेटर है तो अपने ग्याप दी जस्टिफिकेशन प्रॉपर दे रहे हो कोई प्रॉब्लम निया चाहे बच्चे दो हजार एकी पास अगर ताडे कोल है गया तो वीजा दे विच कोई भी प्रॉब्लम में हांदी हार एक कॉलेज हार एक उनिवस्टिस तानो आफर प्रॉसीड कर दिन दे बच्च जरूर करियो कि जोदो भी केड़े भी कॉलेज दे वीच या कोर्स दे विच तुसी अप्लाय का रहे हो कि उस वैंसे सारे जान दे हैं वैसे वी कि एस्टेलिया दी फाइलिंग बाकी कंट्री दिफरेंट रहे है डॉकुमेट सही तरह ना लगाने भूत ज़्यादा जरूरी आप लेख सा इते अगर अगर हम और अस्टेलिया दी ही गल रहे है तो मैं जुरूर एते समझना चाहूँ कि एड प्रेज़न्ट आपर रिजल्ट्स दिगल कार दिया था किस तरह दी प्रोफाइल से गुब रिजल्ट्स देखे जारे ने बिल्कुल हर एक प्रोफाइल दा मैं वीजा सक्सेस रेट अच्छ है बट ओप्रोफाइल जिना ने डॉक्यमेंट अच्छी तरह प्रोवाइड क अच्छ स्वी काल जी की ना में केरी जगात बोल रहे हो जाशी काल मैं मैं मेरे नाम रिश्यू है हाझ जी मैं में होगी तो गल कारे है मैंने ना करेंड आवारे पट्स ना सिगहां ओके आपनी प्रोफाइल पहल अंधाज को मैं बीट था थीक है आल जबिच मेरे 6 बैंट प्लस तो विच किन्ही परसंटेज है तवाड़ी 84 परसंट है ओके ठीक है कैनेडा अप्लाई करना चाहन दे हो ओके हां जी एक मोट्यूल दे विच साथे पंच बैंड है तो नौन-SDS काटगरी दे विच ही नदी अप्लिकेशन अप्लाई होईगी बहुत सारे कॉलेजी नो देखके ही तानु गाइड किता जाएगा अगर कोई कॉलेज एक मोट्यूल देविच साथे पंच बैंड असे ताही तवी फाइल लगे प्रोसीट करांगे ने तो अपना बैंड स्कोर इंक्रीज करके अपनी अप्लिकेशन लगाओ ताकि वीजा दे अपना चारे तो सप्टेंबर 2003 इंटेक है इस तो नेक्स इंटेक तानु जैनवरी 2004 इंटेक ही मिलेगा तो टाइमली अपनी फाइल प्रोसीट करो हाले तक जिमें स्टूडेंट दा कोई भी गैप नी सी गया बट 2022 निकले नुवी इक साल हो जेगा जातनु बच्चे अपन पर तो से वर्क एक्सपीनिस देना जस्टिफिकेशन दे सादियो बट फ्लस्टो तो बाद जड़ा गैप अधी जस्टिफिकेशन देना बहुत ज्यादा प्रोब्लम अंदिया स्टूडें तो टाइमली अपनी फाइल अप्लाए कर एकर ताक वीज़ दिक्कत नाए जी सो पर जाद तो जादा कॉल्स भी रसीव जुरूर कर नी है हलो अलो साश्रीकाल जी की ना में केडी जगा तो बोल रहे हूं अधी जी सवाल किये अश्रेलिया बारे पुछनासी में प्लस्टू की तीए डोजार वीज ठीक है अधी आर्स्ट्रीम तो प्रेंटेश में अरे 58 स तो बाद माम तुसी की किता है गाप दी जस्टिफिकेशन के में देव होंगे मैं डिप्लोमा करें है तुसी नहीं मैं ओके दोजार वी पास आउट है तो पहला कदी किसी कंट्री ली अपनी अप्लिकेशन अप्लाइगी ती है कोई वर्क एक्स्पिरियेंस है था डेकोल न आइल्स किती एकचा साथे पांच बैंड या तो उसी अपनी कंट्री चेंज कर साथे तो उसी यूक ऑस्ट्रीलिया कानडा ली अप्लाइ कार साथे हो यह अगर कई भी कॉलेजिस जेडे हैगे अगर ताड़ा गाप असेप्ट कर दे सब्तों पहला असेस्मेंट करावांग यह यूक दे विच भी अपनी अप्लिकेशन प्रसीड कर साथे जी बाकी सुडेंट्स नो भी जरूर कहना चाहांगे तो आड़े भी अपने कोई सवाल ने ता लगाता नंबर इस्प्ले आजी शो दे दुरान भी कॉल कर साथे हो शो तो बाद भी सेम इसे नंबर ते तुस इस जे बीच आयें दी है पीटी स्कौर वाली प्रोफाइल भी नॉनस्यशीर विच आये लिए प्रّ पिते वह बाद कॉली कोलेज ओट रिशो ते एसेप्टेबल है तो स्टूडें टे कोईस बहुत जाने का जए ब्यादा निया पर्टिक्टिकुलर हो ही कॉलेज या कोर् आयल जी है, 6 इच बैंट स्कोर दी रिक्वार्मेंट है, ओवरॉल 6.5 इच दी रिक्वार्मेंट है, जी मैं अपा गल करी, एक जगर बच्चे दे 6-5 बैंट आ जन्द है, तो जदो अपने कोल ऑप्शन बहुत काट आ जन्द है, तो इसलिए बच्चे नो सिजेस्ट किता जन आ जन्द है, तो इसलिए बच्च दे जन्द है जावानों, तो IELTS दे विच प्रोसीड करो, IELTS दे विच अप्लाए करोंगे तो अपने कोल ऑप्शन जादा आ जाएंगी, क्योंकि IELTS दी है हर एक कंट्री दे विच अप्टेबल है, चाहे ऑस्ट्रीलिया, चाहे अगला सवाल भी सुन लेने हैं हालो है हां जी सवाल जी की ना में केड़ी जगा तो भोल रहे हूं जी मनप्रीट जी की सवाल है टीक है टीक है तो से अप्लाए करना चाने है मैं बिल्कुल दुसे अप्लाए कार साथ हैं अपहुन ही दसके हटे हैं कि नन-SDS केटेगरी दे विच ही ताड़ी फाइल असेप्ट होएगी सब्तों पहले असेस्मेंट करवानी पाएगी कि ताड़ी प्रॉफाइल को कॉलेज यूनिवर्स्टीज लिए लिजबल है क्योंकि अच्छे टाइम चाप पा देखने है तो स्कोर्स ही जो अगर अपनी प्रॉफाइल दे असेस्मेंट कराओ इस चेज नो त्यान रखो कि अगर मैं फाइल कानडा ने लगाना है तक किन्ने मेरे वीजा आंदे चांसेज है अगर अपनी दॉक्प्रॉफाइल करवासा अगर ताड़े को फंडिंग है तो उसी अपनी आप्लिकेशन अगर तो तो अपना बैंड स्कोर इंक्रीज करके चांडा स्टेडी विजा लिए अप्लाए कर साथे हो अगर तो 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 अप्शन आज ते टाइम दे विच मिल रही है ने सप्टेमबर इंटेक ली ताही तो तो उसी चांडा ली फाइल अप्लाए करना ने तो एक बैंड सब्सक्राइब करना चाहिए कि जेकर सिर्फिक मडियूल चे साधे पंच बैंड और तुसी अपनी प्रोफाइल नो नौन स्टेगरी चिकार देने हो अगर तुसी अपना आइल स्कोर इंप्रूव कर लान दे हो तुसी एस्डियस में चाहिए तो तो आडिकोल और वीजा सब्सक्राइब कर दे हो तुसी तुसी ठीक है 58 परसंट एजा और तुसी आइल्स क्लियर किता है तुसी अपना सवाल दा जवाब TV स्क्रीन ते सुन साक दे हो हां जी ओवरॉल 6.5 not less than 6 band score काफी जादा अच्छे हैं बट जेडी परसंटेज है ग्रैजुएशन दी हो कट है 58 परसंटेज है तो अपने को अप्शन बहुत जादा काट जान दी है जी मैं कि मैं ता अंदास केट है कि बच्चे नहीं अलाद है कि अगर मैं आइल्स किती है पीटी किती है मेरा band score काफी अच्छा था मैंनो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बट उत्याब अगेडमिक स्कोर वलते हैं देना बहुत कट कर देने हैं तो इनना दी प्रोफाइल दे विच चैनेडा ऑस्ट्रीलिया यूच यूच यूएस हर एक कंट्री दी प्रॉपर एसेस्मेंट करवाई जाएगी तानौ आप्शन प्रोवाइड किती है जाएंगे अगर ताड़े वीजा आंदे चांसेज कानडा दे विच अता ताड़ी फाइल कानडा दे विच साड़ी टीमवल प्रोसीड किती जाएगी नहीं तापा कंट्री चेंज करके तुसी ऑस्ट्रीलिया चाप्लाय कार सादियों क्यूंकि ओवरॉल परसंटेज दी रिक्वार्म सब्सक्राइब के तुद्फी त्वीजा नहीं नहीं काड़ सकांगे क्योंकि नहीं क्यूंकि समय थी थोड़ी कमी जरूर है तो इसकार के स्टूडेंट्स नो जरूर करना चाहांगे कि तुसी तोडे सवाल ने नमबर जड़ा तुसी देख रहे हो स्क्रीन देऊ पर इसनो नोट कर लो शो तो बाद भी से नमबर ते तुसी कॉल करके जो है अपने सवालां दे जवाब जरूर ले साग दियो सो बहुत अपडेट टाइमली तो अनलसी सांजा का दे रहे है फिलहाल दलहीं मैंनो यानि के हर्जोत कॉर्न विद्यो जी इजाज़त तानवाद